हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और बहुत खुश होंगे। अच्छा, आज इस क्यूट से ट्यूनिक फ़्रॉक का मैं आपके साथ tutorial शेयर करने वाली हूँ। ये फ्रंट थी, अब ये बैक देख लें। बहुत इजी है, डिटेल से देखिएगा वीडियो। कोई भी स्टेप आपने मिस किया तो आपसे नहीं बनेगा, फिर आप कहेंगे पता नहीं कैसे बनाया। तो अगर आपने इस बाकी ये ड्रेस बनाना है तो आप फुल इसको वॉच करिएगा, फिर ही आपको समझ आएगी। सबसे पहले ये देखें, हमने बड़े अर्ज़ का कपड़ा लिया और ये जेंट्स शर्ट का स्टफ़ है और इसको हमने इस तरह फोर फोल्ड कर लिया अर्ज़ के हिसाब से, ठीक है। अब हम इसकी लेंथ इसमें से काटेंगे। जो रेडी लेंथ रखनी है वो रखनी है थर्टी सिक्स, तो दो इंच मैं एक्स्ट्रा रख रही हूँ, थर्टी एट मार्जिन ऊपर से जो गले में जाना है और नीचे जाना है, और एक इंच रखना है हमने एक्स्ट्रा जो हमारे गले की वी कटेगी ना उसमें चला जाएगा। तो हमने थर्टी नाइन इंचज़ इसकी कटिंग करनी है। अब हमने सबसे पहले ये देखे देख लें, अब हम इसमें से निकालेंगे इसका तीरा, जितना हमारा तीरा नॉर्मली होता है। ये साढ़े सात कटिंग था, मतलब चौदह तैयार था, पंद्रह कटिंग था, तो हमने यहाँ पे साढ़े सात का निशान लगा लिया। और शो ये जो साइड कंधा होता है हमारा वो हमने आठ इंच का रखना है इसका, ठीक है। अब हम इसकी ना जो V शेप है ना उसमें हम हमने साढ़े दस तैयार करनी है, तो हम साढ़े ग्यारह कटिंग करेंगे। और इस तरह हमने ना इसकी V शेप ना ऊपर से ना तीन इंच छोड़कर तो हमने इस तरह इसको ड्रॉ कर लेना है। ये देखें, प्रोमिनेंट नहीं हो रहा था, मैं आपको सही से काट के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये ड्रॉ हो गया। अब हम इसको कटिंग कर, ये देखिए अब मैं इसकी कटिंग करने लगी हूँ। सबसे पहले हमने वो जो तीन इंच वाला सीधा वो काट लिया और बाद में हमने इसकी V शेप बना ली। अब हमने दो इंच एक साइड से छोड़कर और हमने इसका V शेप में इसको कटिंग कर देना है ऐसे। पहले मैंने एक इंच किया था, फिर मुझे कम लगा, फिर मैंने दो इंच के हिसाब से इसको शेप दे ली। ये देखिए चुनट डलने के बाद ना ये ऐसे हो जाएगा। कंधे की कटाई हम इसको बाद में इसकी ना ये योक भी जोड़ कर ना इसके साथ फिर हम करेंगे। ये अब मैं आपको इसकी घेरे की कटिंग बता दूं। जो फ्रंट साइड है ना ये दोनों हमने अलग अलग कर ली है और फ्रंट साइड ना तीन इंच छोटी रखनी है। ये देखें सेट कर लिया। सबसे पहले बैक सेट कर ली, उसके ऊपर फ्रंट रख ली ऐसे, और इसमें से जितना हमने लेंथ छोटी कर रखनी है ना वो हमने कटिंग कर देनी है ऐसे। अगर आपके पास छोटे अर्ज़ का कपड़ा था पहले ही छोटा काट लो, मेरे पास बड़े अर्ज़ का था, वो लेंथ का कोई सीन नहीं होता, लेंथ उसमें बराबर ही रखनी पड़ती है। इस वजह से मैंने मैंने ये बाद में कटिंग किया है। जो कपड़ा बचा है वो हम फट्टी वगैरह बनाने में यूज़ कर लेंगे। ये देखें ऐसे हमने गुलाई वाली शेप दे ली, ऐसे ये स्टिच होने के बाद ऐसी लुक देगा। अब हम इसकी बाजू कटिंग करते हैं। ये देखें ऐसे हमने डबल वाली साइड उधर रखनी है और जो कन्नी वाली साइड है वो इसको ऐसे डबल करके तो इसको हमने काट देना। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम बैन के लिए यूज़ करेंगे। लेंथ ये देखें यहाँ पर ट्वेंटी थ्री है, मुझे ट्वेंटी टू रेडी करनी है, तो ये मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक थी, ऑलरेडी इतना कपड़ा बचा था। अच्छा, अब हमने यहाँ से साढ़े चार इंच का निशान लगाना है और हमने इसको शेप दे देनी है। मैं थोड़ा ज़्यादा इसको काटती क्योंकि जितने भी रेडीमेड ड्रेसेस होते हैं ना उनमें ये चीज़ ज़्यादा कटती है, तो आपने इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है, ठीक है। अगर हम कम रखते हैं ना तो वो ना बहुत कपड़ा इकट्ठा होता है ये अंडर आर्म्स वाली साइड पे, तो वो बहुत बुरा लगता है। और ये हमने फ्रंट की कटिंग डाली। अच्छा, ये दोनों ना इकट्ठे पड़े हुए थे बाजू, अगर अलग अलग हों तो हमने अपोजिट साइड्स कटिंग करनी है। ये ऑलरेडी अपोजिट पड़ी थी इसलिए मैंने ऊपर वाली दोनों काट दी। अच्छा, अब हमने यहाँ पे फोल्ड कर लेना है सिंपल इसको। और ये देखें जितनी मैंने ये तंग मुझे स्लीव्स आई उतनी मैंने इलास्टिक काट ली। अब ये देखें स्पीडो स्पीड काम करना पड़ रहा है <laughs> क्योंकि वो ना इसमें बहुत मसला है, टाइम का बहुत इशू होता है कि tutorial बहुत लंबा हो जाता है पर हमें छोटा करके रिकॉर्ड करना होता है, इस वजह से इस चीज़ का बहुत इशू है। अब ये देखिए इसमें से बहुत से चीज़ें कट कट की हुई और स्पीड बहुत तेज़ की हुई है, बस इसलिए कि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आपको समझ आ जाए। अच्छा, ये सारी बड़े टांके से हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसमें चुनट्स डालेंगे। नीचे वाला जो साइड होती है ना उधर से हमने धागा खींचना होता है नीचे वाली साइड का। ऐसे हमने सारी चुनटें डाल के तो फिर इसको बराबर कर लेना है। दूसरी साइड पे भी हमने दूसरी एक ही धागे को नहीं खींचना, उधर का उधर को खींचना है, दूसरी साइड का उधर को, ठीक है। और दरमियान में हमने ऐसे स्पेस छोड़नी है। और ये जो इसकी योक है इसकी वी नोक ऐसे इसके ऑपोजिट रख कर और आधा इंच की सिलाई छोड़ के यहाँ से यहाँ से लगानी, पीछे से नहीं हमने लगानी, यहाँ से हमने सिलाई लगाना अब स्टार्ट करेंगे। ये देखें इसको अच्छी तरह हमने यहाँ से ऐसे लगा लेनी है। ये देखें इसको पक्का कर लेना और इसे सीधी हमने सिलाई लगा लेनी है एंड तक। जो चुनट्स हैं हम अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लेना साथ साथ। ये देखिए एडजस्ट हो गई है। अब हमने लगा ली एंड तक। ऐसे ऐसे हमने ऑपोजिट साइड पे करना है। पीछे से हम स्टार्ट करेंगे ऐसे, नोक जहाँ पे आएगी वहाँ से हमने इसको ऐसे सेट कर लेना अपने हिसाब से, मशीन का उठा के बखिया ऐसे। ये देखिए अब मैं स्टार्ट इसको ऑपोजिट करके ये देखिए सेट किया इसको और ऊपर अब हमने सिलाई लगा देनी है ऐसे और थ्रू आउट ऐसे लगा के देखें अभी भी इतनी प्यारी नोक बन गई। अभी इसको प्रेस नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, फिर भी देखिए इतनी खूबसूरत नोक इसकी आई है। ये देखिए ये रेडी हो गया। अब हमने दोनों साइड रेडी कर कर तो अब हमने अपना ना कंधा कटिंग करना है। ये हमारा आ गया तीरा, तीरा साढ़े सात। पहले मैंने आठ कटिंग कर लिया था एहतियातन कि कोई मसला बाद में बने तो वो उसमें ना कंपनसेट हो जाए। और यहाँ पे अब हमने आठ इंच रख कर तो अब हम इसको कटिंग कर लेंगे ऐसे। ये देखें बाकी ये फिटिंग इसकी लूज़ है। ये सारी कॉलेज गर्ल्स हो गई या हेल्दी बच्चियाँ हो गई या स्मार्ट हो गई, जीन्स के साथ हर चीज़ के साथ बड़ा ही बेहतरीन लगता है। तो ये ये फ्रंट साइड की कटिंग अब हम करने लगे हैं। ये देखिए ऐसे फ्रंट की थोड़ी ज़्यादा होती है, हो गई अच्छी तरह। अब हमने ना इसमें ये ये बाजू है, बाजू ले लिया और अब हम इसके ऊपर इलास्टिक लगाएंगे। ये देखिए फुल खींचनी है इसकी इलास्टिक अच्छी तरह।
ये देखिए फुल अच्छी तरह इलास्टिक खींची और ये ऐसे फिर इलास्टिक खींची, ऐसे इलास्टिक खींच खींच के हमने पूरी सिलाइयाँ लगा लेनी हैं। <clears throat> और इस तरह के हमने चार लगा बनाने हैं, चार चार मतलब लाइन लगानी दोनों बाजुओं पे। ये देखिए ऐसे हमने बाकी लगा लेनी है। जैसे ये देखिए ये लग गई हमारी चारों की चारों, दूसरे बाजू पे भी लग गई हैं। ये देखिए इसकी फिनिशिंग कितनी खूबसूरत लग रही है। ये देखिए आगे ना रफल सी बन गई है, बड़ी प्यारी सी। इसलिए हमने बाजू के आगे से कटिंग नहीं थी कि उसे खुला का खुला ही रखा था हमने। अब ये देखें तकरीबन पौने इंच की पट्टी मैंने ली है, ऐसे हमने सारी काट लेनी है। ये देसी जुगाड़ मैं आपको बता रही हूँ, आपके पास कुछ इंची टेप ना हो या कोई स्केल ना हो तो आप देसी जुगाड़ से भी कर सकते हैं। अच्छा, इसकी बैंड की कटिंग हो रही है। ये देखिए पौना इंच हमने यहाँ से रखा और एक इंच यहाँ से रख कर उसके ऊपर पौना इंच का निशान लगा देना और फिर इसकी गुलाई बना देनी है ऐसे, यहाँ से भी ऐसे, और फिर इसको कटिंग कर लेना है हमने। ये देखिए हो तो हो रही है कटिंग, कटिंग हो जा। ये देखिए सारी ऐसे वो कटिंग कर कर तो आगे से हमने इसको शेप दे लेनी है गुलाई की। ये देखिए अब इसको हम गुलाई में यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। ये देखिए ये होगी कटिंग। ओके, अब देखें हमने इस तरह के तीन पीस कटिंग करने हैं टोटल। एक इसी इसी के ऊपर रखकर ना हमने इसके तीन पीस कटिंग कर लेने हैं। अच्छा, मैंने अपनी अपनी तरफ से इतनी इजी वे में समझाने की कोशिश की है कि आपको कोई भी ना मसला ना आए, आप आराम से खुद भी, अगर आप बिगनर भी हैं ना तो आप घर में इजीली बना सकें। और ना ये जो शर्ट है ना, ये छोटी बच्चियों की अगर हमने बनानी है ना, जैसे एक से दो साल बच्चियों की, तो जो जेंट्स शर्ट घर में पड़ी होती है ना अक्सर, जिनके कफ ख़राब हो जाती हैं, कॉलर ख़राब हो जाते हैं, वो ऐसे ना पड़ी रहती हैं, तो फिर आप उन उन शर्ट्स को भी ना यूटिलाइज़ कर सकते हैं छोटी बच्चियों के इस तरह बनाकर। ये देखिए अब हमने इसको कटिंग कर लिया, चारों तीनों को ऊपर चिपका कर कपड़े पे भी चिपका लिया। और अब हम ना जो फ्रंट जो चेपी वाली साइड है ना, वहाँ पे हम सिलाई लगा रहे हैं, कपड़ा फोल्ड करके होगी। अब हम ना इसको नीचे वाले इसकी कपड़े के साथ ना हम सिलाई लगा लेंगे, पहले बैंड अपना रेडी कर लेंगे। ये देखिए दो वाली साइड से स्टार्ट किया, पक्का कर लिया अच्छी तरह, और हमने ऐसे इन पे सारी सिलाई चेपी के साथ साथ हमने लगाते जाना लगाते जाना है और इसको फिर सीधा कर लेना है। इसकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है अंदर से कटिंग कर लेना है और इसको सीधा करके इसको प्रेस कर लेना है। ये देखिए ऐसे इसको हमने प्रेस कर लेना है और इसके दरमियान में करके कट लगा देना हमने, और ये एक्स्ट्रा कपड़ा इसका भी हमने सारा कटिंग कर देना है।
अच्छा, मैं ना आप मुझे Instagram पे भी जाके फॉलो करें लाजमी, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वो कमेंट्स में दे दूँगी लिंक, तो आप वहाँ पे भी जाइएगा, वहाँ पे भी मैं शॉर्ट्स में वीडियोस डालती हूँ।
जो पट्टी काटी थी ना अपने पौने इंच की, इसको हमने इसके ऊपर
बाकी कोई जो डेली रूटीन चिपका लेना अच्छी तरह, ये देखिए। और फिर हमने इसको डबल फोल्ड करके ये एक साइड पे फोल्ड किया, फिर डबल फोल्ड किया और फिर साथ साथ से काट के ना आधा आधा इंच, तो उसे भी हमने फोल्ड कर लेना है। इस तरह हमारी पट्टी रेडी हो जाएगी। ये देखो अब मैं कटिंग कर, चलें जी, अब हमारी पट्टी बिल्कुल कट गई है और इसको अब हमने यहाँ से इस तरह प्रेस कर लेना है इसको अच्छी तरह ऐसे डबल में इस तरह ना, फिर हमने ना इसको लगाते हुए बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। चलें अब चलते हैं अपनी stitching की तरफ। अच्छा, ये अब हमने सबसे पहले ना इसकी जो डबल साइड है ना वहाँ पे हमने सीधी सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगा ली। अब हम लेंगे अपनी शर्ट। शर्ट हमारी फ्रंट साइड है, हमने इसकी पूरी जितनी भी वी है ना इसको पूरा हमने दरमियान से कट कर देना है ऐसे। और अब जो हमने लेफ़्ट साइड बनती है, लेफ़्ट साइड पे हमने पहले कटिंग का वो पट्टी लगाना स्टार्ट करनी है और दूसरी साइड पे बाद में। ये मैं अब कट, गला कटिंग करने लगी बहन के हिसाब से। तीन तीन मैंने दोनों साइडों से रखा है, थ्री बाई थ्री का हमने गला कट कर लिया। और अब हम ये देखिए इसके साथ अटैच करते हैं। ये देखिए सबसे पहले इसके साथ लग गया अटैच। लेफ़्ट साइड पे हमने लगा ली पट्टी। ऐसे पट्टी इन दोनों के दरमियान में रख देनी है। प्रेस करने का फ़ायदा होता है कि बस ऐसे पट्टी सेट करो, दरमियान में अपनी शर्ट रखो और लगा दो। बहुत ईजी मेथड होता है ये वाला। अच्छा, ये हमने नोक पे आके ना हमने ये ख़त्म कर देनी है पट्टी बिल्कुल यहाँ पे। हमने इसको नीचे नहीं लेके जाना क्योंकि दूसरी वाली इसके ऊपर ओवरलैप हो जाएगी और सारा मेन गेम उसी की है। इसको हमने ऐसे ही कट कर देना है। जेंट्स पट्टी भी बिल्कुल ऐसे ही बनती है। इसको यहाँ पे ख़त्म कर देना। ये देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा था, मैंने मज़ीद कट कर दिया और इसको यहाँ पे हमने ख़त्म कर देना। अब हमारी दूसरी साइड आ गई, इसको एक्स्ट्रा ऊपर से ऐसे कट कर देना और ये हमारी दूसरी साइड आ गई। ये देखें ये अब हमने इसको भी इसी तरह कर देना है। इसको नीचे, इसको नीचे जब आ जाए ना वी में, तो हमने ना जितनी लेंथ रखनी है ना आगे से उतनी कटिंग कर लेनी है, क्योंकि पट्टी इसकी लंबी थी। अगर आपकी छोटी है तो वो तब भी ठीक है, आपको कटिंग नहीं करनी पड़ेगी एक्स्ट्रा। ये देखिए अब मुझे इतनी इसको कटिंग करनी है और जो जहाँ पे नोक है ना वहाँ से हमने नीचे वाला कपड़ा भी आधा आधा इंच रख के हमने उसे भी कट कर देना ऐसे। और बिल्कुल इसके दरमियान में आए बिल्कुल, क्योंकि लाइनिंग वाली इसके लिए इजी है। कोई प्रिंट हो तो आप प्रिंट का हिसाब कर लीजिएगा, दरमियान से प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि ना वो बिल्कुल जो इसका पट्टी है ना बिल्कुल दरमियान में आए। इस तरह यहाँ से ऐसे घुमा कर यहाँ से भी सिलाई लगाएंगे और फिर ऊपर आ जाएंगे।
अपनी तरफ से तो मैं आपको पूरी डिटेल में समझा रही हूँ। अच्छा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स में मुझे लाजमी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी या मेरी एफ़र्ट कैसी लगी, क्योंकि रिकॉर्ड करने में पता ही है, जो तो यूट्यूबर्स हैं जो ये काम कर रहे हैं उन्हें तो अंदाज़ा होगा कि किस कदर मेहनत होती है। तो बाकी मैं आपको क्या ही बताऊँ, इतनी तो मुझे ये ऐसी शर्ट्स जो हैं चार स्टिच हो जाए जितनी मुझे इसकी ना एडिटिंग ने खपाया है बहुत ज़्यादा। अच्छा, ऐसे हमने इसको एंड कर लेना है और हमने ऊपर से देख लेना है ये इक्वल है कि नहीं है। अब हमने इसकी बैक साइड की गले की ना हमने कटिंग कर लेनी है। वो हमने थ्री बाई थ्री का रखा था। अब हमने इधर से ना इसको मेजर कर लेना है और हमने बस आधा इंच का इसका ना गला काट देना है यहाँ से। ये देखिए, ये ज़रूरी होता है, नहीं तो जो बैन है ना वो बिल्कुल गर्दन पे चढ़ा रहता है। तो ये देखिए, ये हमने इसकी सीधी साइड रखी और जो फ्रंट साइड रखेंगे हम उसकी उल्टी साइड यहाँ पे रखेंगे और इसको यहाँ पे स्टिच कर देंगे अच्छी तरह। ये देखिए, पक्का कर लेना हमने और ऐसे इसी तरह हमने दूसरी साइड इसकी स्टिच कर लेनी है। ये देखिए, अब हम दूसरी साइड कर लेते हैं स्टिच ऐसे। अब हमने ना स्टिच करने के बाद ना हमने देखना है कि इसकी जो बैन की जो लेंथ है वो हमारे गले के अकॉर्डिंग आ रही है कि नहीं आ रही। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर तो बैन ज़्यादा हो जाए और गला कम हो जाए तब भी मसला है, और अगर नीचे वाला गला ज़्यादा हो जाए बैन छोटा पड़ जाए तब भी बहुत बड़ा मसला होता है। अब मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ था, मैंने जब इसको मेज़र किया, आपके सामने मैं मेज़र करती हूँ तो मेरा ना गला नीचे वाला बड़ा हो रहा था। ये देखें, तो इसके लिए एक टिप ये है कि आप ना इसको यहाँ से ना छोटा कर दो, थोड़ी थोड़ी ना सिलाई लगा दो साथ, जो हमारे कंधे की मैंने लगाई थी गले के पास पास ना, तो इसको थोड़ा थोड़ा हमने टाइट कर देना ऐसे। तो ये बहुत इजी एक चीज़ ना रह जाती है बिगनर्स के लिए। तो मेरे साथ ये देखें, हालांकि मैं तो करती आ रही हूँ इतने सालों से, मेरे साथ भी मसला बन गया तो बिगनर्स के साथ तो बनेगा ही बनेगा। तो इस तरह अब हमने सीधी शर्ट रखनी है और नहीं उल्टी शर्ट रखनी है और इसके ऊपर बैन ऐसे सीधा रखना है हमने, और इसको हमने इस तरह सिलाई लगा लेनी है, पक्का कर लेना है और सिलाई लगा लेनी है। ये देखें, उम्मीद है आपको साथ साथ समझ आ रही होगी मेरी। मुझे लाजमी बताइएगा, इतनी एफ़र्ट होती है तो आप जब प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हो तो यकीन करें ना दिल खुश हो जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाजमी कमेंट करके मुझे बताइएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। तो ये देखें, साथ साथ हमने इस तरह इसको स्टिच करते जाना है और एंड तक ऐसे ही कर लेना है हमने इसको स्टिच। ये देखें, ये बैन लगाना ना थोड़ा ट्रिकी काम होता है बिगनर्स के लिए ना, उनके लिए टफ होती है ये चीज़। तो आप अगर समझ ना आए तो आप वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा जब आप अपनी शर्ट स्टिच कर रहे होंगे। ये देखिए, अब हमने जब इसको यहाँ से स्टार्ट करना है ना, हमने तकरीबन आधा इंच छोड़ के करना है। बिल्कुल हमने स्टार्ट से स्टार्ट नहीं कर लेना, अगर क्योंकि अगर हम स्टार्ट से करते हैं ना तो वो एक ना धागे का अच्छा सा बन जाता है बैन के स्टार्ट में, तो वो कहीं सीधा उल्टा हो तो उससे ना नज़र बहुत आता है। तो आपने ना उसको स्किप करना है जब हम स्टार्ट करेंगे सिलाई। तो इस तरह जब हम डबल सिलाई वहाँ पे लेके जाएंगे ना ऊपर वाली साइड की, तो वो वहाँ पे हम जाके उससे दोबारा पक्का कर लेंगे। इसको लगाते जाना है और एंड पे मैं दिखाती हूँ आपको, वो हमने बाद में इसकी सिलाई लगानी है। ये देखें यहाँ पे जो हमने सिलाई छोड़ी थी उसको अब हम यहाँ पे लगा लेंगे ऐसे। ये देखें ये लग गई, ठीक है। अब हमने इसको कट कर लेना। तो अब ये देखें कितना प्यारा हमारा बैन बन के सामने आया है। ये नीचे से भी लुक देख लें, बाकी ओवरऑल लुक मैं आपको एंड पे भी दिखाऊंगी। अब हम इसके बाजू अटैच करते हैं। ये देखें ये इसके हमने बाजू अटैच की है। फ्रंट साइड हमने देख लेनी कौन सी कटिंग वाली है और उल्टी साइड हो और कटिंग वाली हो। तो ये देखिए इस तरह हमने कटिंग कर लेनी है इसकी अच्छी तरह, और कटिंग कर लिया, स्टिचिंग कर लेनी है नीचे तक। अच्छा ये मैंने ना यहाँ पे ना ऊपर चुनट्स डाली थी, वो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, मुझसे मुझे पता नहीं चला, स्पेस फुल हो गई थी तो वो रिकॉर्ड नहीं हो पाया। तो ये चीज़ आपने ना देख लेनी है कि वो ना चुनट्स से आपका बाजू की चढ़ाई ज़्यादा हो रही है तो आप चुनट्स डाल लें ऐसे। अच्छा ये एक टिप है, अगर आप बिगनर्स हैं या प्रो भी हैं बेशक, पर ये किया हो तो नीटनेस बहुत आती है। आपने ना जो गुलाई वाली साइड है ना उसे ना इस तरह थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर लेना और डबल बाद में आपने करनी है इसके ऊपर सिलाई, वो ना उससे फिर आपको ना फोल्ड करने में से बिल्कुल भी मसला नहीं होता। जितने भी कॉर्नर्स कॉर्नर्स हैं ना आपने सबको इसी तरह ही हेम कर लेना अच्छी तरह। इधर से भी कर लेंगे, ये देखिए यहाँ से भी हो गया। और बाद में ना हमने ऊपर एक सिंगल सिलाई लगानी है और ये खुद ब खुद ही इसकी गुलाई ना बैठती जानी है, कहीं वो झोल नहीं आएगी, कहीं वो बल नहीं आएगा, कुछ भी नहीं होगा। ये इसको कटिंग कर लिया, ये देखिए अब हमने डबल करके यहाँ से स्टार्ट कर लिया। इस तरह हम आम कमीज़ का घेरा बनाते हैं। आपने दूसरे किसी का भी बनाना हो ना शर्ट का गोल घेरा, तो आप नीचे से ऐसे कर लीजिएगा तो वो बहुत ईजी रह जाता है। इसी तरह फोल्डिंग करते जाना भी, ये देखें कितने आराम से वो खुद ही सिलाई उसकी बैठती जा रही है, कोई मसला नहीं हो रहा, वो आराम से सिलता जा रहा है सिलता जा रहा है। हालांकि अगर इसके बगैर बनाए ना तो वो गुलाई वाली साइड फोल्ड करना अच्छी खासी मुश्किल हो जाती है। तो ये देखिए इसका एंड फिटिंग मैंने इसकी कर ली थी और छोटे छोटे चौक बनाए हैं इसके। ये देखिए इसकी ओवरऑल माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है। जीन्स के साथ पहना हो, टाइट्स के साथ पहना हो, बहुत ही नाइस और एलिगेंट लुक दे। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।